वेल, बहुत सारे बच्चों का यही कमेंट आ रहा था कि सर AIIMS Bsc Nursing की ना सारी जानकारी दे दीजिए। अब थोड़ा एक दो दिन डिले हो गया because सारी इंफॉर्मेशन जो ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है वो कलेक्ट करने में थोड़ा सा समय लगता है जी। तो इस वीडियो में तुम्हारे AIIMS Bsc Nursing को लेकर जितने भी डाउट्स रहेंगे ना वो सारे के सारे मैं कवर करने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखना because इस वीडियो में हम लोग क्या क्या कवर करेंगे ना ये आप लोग देख लीजिए। इस वीडियो में आज हम लोग बात करेंगे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, कौन कौन से डेट्स आपको याद रखना है, एग्जामिनेशन फीस क्या होगा, एग्जाम आपको कहां पे देना होता है, क्या कोई सेंटर मिलता है एग्जाम का या एम्स में जाके एग्जाम देना है, सीट मैट्रिक्स क्या है जी, मुन्ना कितने बीएससी नर्सिंग के सीट्स आपके एम्स में अलॉट किए गए हैं, फिर कोर्स का ड्यूरेशन क्या होता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एग्जाम का syllabus, marking scheme, cut off, fees structure and salary and stipend, सारी की सारी जो तुम्हारे मन में जो भी सवाल चल रही है ना AIIMS Bsc Nursing को लेकर, वो सारी की सारी इस वीडियो में ना केटर की जाएंगी जी। तो वीडियो थोड़ा सा लेंदी होगा तो वीडियो को आप लोग एंड तक आराम से देखिएगा, तभी जाकर आप कहते हैं ना आधा ज्ञान हानिकारक है, पूरा ज्ञान आपको इस वीडियो में मिलने वाला है जी। ठीक है, चलिए सबसे पहले अगर हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, तो इसकी एग्जामिनेशन जो फॉर्म निकलती है मेरे प्यारे बालकों वो फरवरी के महीने में निकलती है। ये पिछले साल का Information Bulletin है तो मैंने उसका सिंप्लीफाई करके मैंने यहाँ पे लिख दिया है। एग्जामिनेशन फॉर्म जो बेसिक रजिस्ट्रेशन है ऑनलाइन ही होगी, फरवरी में उसका फॉर्म निकलता है और पेमेंट और फाइनल रजिस्ट्रेशन जो है ना आपका वो मार्च में आपका एंड होता है। एडमिट कार्ड आपका मई में आ जाएगा और जून में आपका एग्जाम होता है। ठीक है, जून के एंड में या जुलाई के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट भी यहाँ पे आउट करवा दिया करवा दिया जाता है जी। ठीक है, तो ये हो गया। आपको यहां पर इस वेबसाइट पर पैनी नजर बना के रखनी है, क्या क्या W W dot AIIMS examination AIIMS exam dot A C dot in पर, यहीं पे सारा का सारा आपका रजिस्ट्रेशन होगा और यहीं पे 2024 के लिए भी Information Bulletin को रिलीज किया जाएगा जी। ठीक है, ये हो गया आपका इंफॉर्मेशन डेट के लिए जी। अगर हम बात करेंगे एग्जामिनेशन फीस के बारे में जी, अगर आप AIIMS Nursing का अगर आपको एग्जाम देना है, बीएससी नर्सिंग का या पैरामेडिकल का, सेम ही प्राइस है जी। कितना? तो दो हजार रुपये आपका लगता है जी फॉर द जनरल कैटेगरी, है ना। और अगर आप बात करेंगे ओबीसी के लिए भी दो हजार रुपये लगेगा, एससी और एसटी के लिए सोलह सौ सोलह सौ रुपया लगता है आपका। ठीक है, और पीडब्ल्यूबीडी के लिए आपके पास, ईडब्ल्यूएस के लिए आपके पास सोलह सौ और पीडब्ल्यूडी के लिए आपके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं लगता है। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जो पेमेंट होगा वो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग के द्वारा ही आपको कर सकते हो। इस बात का आप लोग ध्यान रखना चाहिए। तो ये हो गया एग्जामिनेशन फीस के बारे में जानकारी। अब जो यहाँ पे एग्जाम्स होता है ना मुन्ना, ये आपको एग्जाम्स सेंटर अलॉट किया जाता है। ये सारी सिटीज में ना आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिलेगा जी। देखो यहाँ पे लिखा गया है ना, entrance examination for the BSc nursing honours nursing for all the AIIMS will be conducted in the following cities. इन सारे सिटीज में आपके एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाया जाता है, लेकिन अगर बीएससी पैरामेडिकल या पोस्ट बेसिक्स के अगर देना है तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको दिल्ली और एनसीआर रीजन में ही होगा। इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है जी।
तो ट्रैवल आपको करना पड़ सकता है। अब आगे बात करते हैं सीट मैट्रिक्स को लेकर। सर क्या ये एग्जाम सिर्फ लड़कियां दे सकती हैं या लड़के भी दे सकते हैं? तो बीएससी नर्सिंग एम्स का एग्जाम है ना, वो सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स के लिए होता है, बॉयज नहीं दे सकते हैं। इसका मतलब बॉयज नर्सिंग नहीं कर सकते हैं क्या सर? बॉयज कोई भी एम्स का एग्जाम नहीं दे सकते? बिल्कुल भी नहीं सर। जो एम्स पैरामेडिकल है ना, पैरामेडिकल बीएससी, यही सेम ही एग्जामिनेशन होता है, उसमें आपकी गर्ल्स और बॉयज दोनों दे सकते हैं जी, ठीक है। आ जाओ जी, तो यहाँ पे जो कुल 2023 में जो सीट मैट्रिक्स निकला था वो 966 सीट्स पर बहाली हुआ था जी, ठीक है। एम्स दिल्ली में आपके पास सबसे अधिक सीट था 96, और भटिंडा, तो यहाँ पे 14 एम्स का यहाँ पे पूरा लिस्ट दिया हुआ है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो या मैं इसका Information Bulletin है ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप लोग देख सकते हो उसको जी, ठीक है। आइए जी, भोपाल में 75 सीट्स, ओके, भुवनेश्वर में 75, बिलासपुर 40, और ये बदल बदल सकता है, ठीक है। आ जाओ, देवघर 60, गोरखपुर 60, जोधपुर 100, कल्याणी 60, नागपुर 40, मंगलागिरी 50, पटना 75, रायपुर 75 और ऋषिकेश आपके पास 100। तो सबसे अधिक जो सीट्स है ना वो जोधपुर और ऋषिकेश में है जी, है ना। यहां पर आपकी एम्स की सबसे ज्यादा वैकेंसी बीएससी नर्सिंग के लिए निकली हुई थी जी। ओके, तो टोटल 966 सीट्स पर यहाँ पे आपके के लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाई जाती है जी। और ये सिर्फ और सिर्फ जो है ना मुन्ना, वो गर्ल्स ही दे सकती हैं, बॉयज नहीं दे सकते AIIMS Bsc Nursing का एग्जाम। लेकिन ऐसे बहुत सारी स्टेट्स है जहां पे बॉयज भी बीएससी नर्सिंग करते हैं, जैसे महाराष्ट्र में एमयूएचएस कंडक्ट करवाता है, फिर आरयूएचएस राजस्थान में कंडक्ट करवाता है जी। तो अलग अलग स्टेट्स में प्राइवेट कॉलेजेस में होता है, बट एम्स में सिर्फ गर्ल्स दे सकती हैं। बट पैरामेडिकल जो है मेरे प्यारे बालकों, वो मेल और फीमेल दोनों आपका दे सकती हैं जी, ठीक है। ये हो गया आपके पास सीट मैट्रिक्स को लेकर, और सिर्फ गर्ल्स इसका फॉर्म भरेंगी। आगे बढ़ते हैं, कोर्स का ड्यूरेशन क्या होता है? तो ये चार साल का होता है बीएससी नर्सिंग, ठीक है। बीएससी जो नर्सिंग होता है वो चार साल का होता है, लेकिन जो पैरामेडिकल है वो तीन साल चार साल फ्लक्चुएट करता है। लेकिन जो बीएससी नर्सिंग ऑनर्स है वो सिर्फ और सिर्फ आपका चार साल का होता है, इंक्लूडिंग और इंटर्नशिप। आगे बढ़ते हैं जी। अब कौन कौन से एम्स में आप लोग एडमिशन ले सकते हो जी, मैंने पीछे आपको नाम दिखाया, साथ साथ में ये सारी एम्स आपकी पार्टिसिपेट कर रही हैं। अगर आप ये सीट मैट्रिक्स देखोगे ना तो ये एज इट इज है, सेम ही है। यहाँ पे तेरह नाम लिखा हुआ है, प्लस ऐड करो, यहाँ पे दिल्ली नहीं लिखा हुआ है ना तो प्लस फोर्टीन यहाँ पे तुम दिल्ली भी ऐड कर लो, तो आपको इस इतने दस आपके क्या कहते हैं फोर्टीन चौदह एम्स में आपके एडमिशन होंगे इन सारे एग्जामिने AIIMS Bsc Nursing के एग्जामिनेशन से, ठीक है। कौन कौन सा है जी मुन्ना? रायपुर है, ऋषिकेश है, भोपाल है, भटिंडा, भुवनेश्वर, कल्याणी, देवघर, गोरखपुर, जोधपुर, बिलासपुर, नागपुर, मंगलागिरी, पटना एंड दिल्ली, ठीक है। इतने एम्स में आपको बीएससी नर्सिंग में आपको एडमिशन मिलेगा जी। चलो इतनी बात तो क्लियर हो गई। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, मैं फिर आपको मैं यहाँ पे बार बार मेंशन कर रहा हूं बच्चों कि ये सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स के लिए, बॉयज इसका फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, जो भी गर्ल्स हैं वो इंडियन सिटीजन होना चाहिए, कम से कम सत्रह साल की होना ही चाहिए जी। और आपके ट्वेल्थ में ट्वेल्थ में अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं, आप अगर ओबीसी से हैं या ईडब्ल्यूएस से हैं, तो आपका मिनिमम जो परसेंटेज होना चाहिए ना वो 55% होना चाहिए। और वहीं पे अगर आप एसटी एससी से हो तो आपके पास 50% आपका होना ही चाहिए जी।
ठीक है। अच्छा, और एक बात ध्यान रखना है मुन्ना, आपने ट्वेल्थ में पीसीबी किया होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, और साथ में आपका इंग्लिश भी एक मैंडेटरी सब्जेक्ट होना चाहिए, ठीक है। ये हो गया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को लेकर बात। आगे बढ़ते हैं, scheme of the exam, syllabus का पैटर्न क्या होता है जी? तो ये सेम जैसे नीट का जो पैटर्न है ना आपका, वो सेम होता है। तो पैरामेडिकल और बीएससी नर्सिंग के एग्जाम में सिर्फ 10 मार्क्स का फर्क होता है। तो देखो क्या होता है ना कि जो बीएससी नर्सिंग का है उसमें भी तुम्हारे फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी, लेकिन एडिशनल 10 नंबर के लिए ना मेरे प्यारे वालों को जीके आता है जी, जनरल नॉलेज, ठीक है। तो यहाँ पे फिजिक्स 30 मार्क्स के लिए आता है, केमिस्ट्री 30, बायोलॉजी 30 और जनरल नॉलेज आपके 10 मार्क्स के लिए। तो टोटल आपके 100 मार्क्स का यहाँ पे पेपर होता है। क्या ये पेपर तुम्हारा ओएमआर बेस्ड होता है? बिल्कुल भी नहीं, ये सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट आपका ये होता है जी, ठीक है। Syllabus सेम है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का जो तुम नीट के लिए पढ़ रहे हो। अच्छा, इसके बाद आता है कि सर क्या नेगेटिव मार्किंग है? यस सर, अगर आप करेक्ट करोगे तो आपको प्लस वन मिलेगा, लेकिन अगर आपका गलत होता है तो आपका वन थ्री माइनस हो जाएगा, वन थर्ड आपका माइनस हो जाएगा जी। अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया है तो आपको कोई भी नंबर नहीं दिया जाएगा जी, ठीक है। इतना बात ध्यान रखना जी। तो जो कट ऑफ के बारे में भी अगर हम बात करेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर सुनिएगा जी। तो जो क्वालिफाइंग नंबर है, जो क्वालिफाइंग आपका मार्क्स है, मैं रेड से कर लेता हूं, जो क्वालिफाइंग मार्क्स है एडमिशन के लिए जनरल कैटेगरी के लिए आपके पास कम से कम 50% होना ही चाहिए, और ओबीसी के लिए 45% और एससी और एसटी के लिए आपके पास 40% होना ही चाहिए जी, है ना। मतलब कम से कम अगर आपका 60-65 नंबर अगर है तो आप काउंसलिंग में बैठेगा और आपको आपके चॉइस का जो है ना एम्स आपको अलॉट करवा दिया जाएगा जी, ठीक है। तो जो भी बच्चे जो जो AIIMS Nursing का एग्जाम देने वाले हैं, मैं तो ये कह रहा हूं कि अगर आप नीट की तैयारी कर रहे हो ना, तुम ये भी एग्जाम दे दो, जितनी भी लड़कियां हैं, एम्स से भी बहुत अच्छा खासा आप लोगों को सैलरी बाद में मिलता है जी, ठीक है। ये हो गया कट ऑफ। अभी हम बात करेंगे सर कॉलेज फीस के बारे में। देखो सबसे पहले इनिशियली जो रजिस्ट्रेशन फीस होता है वो तुम्हारे पास होता है पच्चीस रुपया, ठीक है, पच्चीस रुपया। अगर तुम टोटल अगर देखोगे ना चार साल का, टोटल चार साल का आपका मेस को हटा के excluding mess three to four thousand rupees ही आपका पूरा फोर ईयर का फीस है बस। देखो अगर तुम देखो तो बीएससी नर्सिंग का यहाँ पे अगर तुम यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो छह सौ रुपया तुम्हारे पास कितने साल के लिए, चार साल के लिए, ठीक है। फिर पॉट मनी तुमको कितना मिलता है जी, नौ सौ साठ रुपए चार साल के लिए। फिर हॉस्टल का जो रेंट अगर आप देखेंगे तो नर्सिंग के लिए तो फोर एटी रुपीज, कितना, four eighty rupees for the four years, ठीक है। और कॉशन मनी अगर तुमने कुछ तोड़ फोड़ किया अंदर सौ रुपया उसका, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद हॉस्टल का जो डिपॉजिट होता है वो होता है हजार रुपया, जो कि जब आप करके निकलोगे ना आपको रिफंड करवा दिया जाता है जी, ठीक है। और ये सारी जो पेमेंट है ना वो एडमिशन के समय ही दे देना होता है। तो भैया इतना तो तुम दे ही सकते हो, लाखों रुपए अगर कोचिंग में दे रहे हो तो तीन से चार हजार रुपया। लेकिन जो मेस होता है वो वेरी करता है, महीने का जो ढाई से तीन हजार का मेस लगता है, है ना, क्योंकि खाना तो तुमको दो सौ रुपये मिलेगा नहीं, तो मेस का आपका पैसा वेरी करता है, ठीक है। तो ये हो गया फीस स्ट्रक्चर के बारे में। अब हम बात करेंगे मेरे प्यारे वालों को यहाँ पे स्टाइपेंड और इंटर्नशिप को लेकर। हर महीने आपको पांच सौ रुपया सरकार की तरफ से मिलता है जी। आप पढ़ रहे हो ना, एम्स जैसे इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हो, और अगर इंटर्नशिप के दौरान आपको हर महीने का जो है वो तेरह हजार एक सौ पचास रुपए पिछले साल से ही शुरू हुआ है जी, ठीक है। तो आपको जो स्टाइपेंड है वो पांच सौ रुपए मिलता है और तेरह हजार एक सौ पचास रुपए आपको इंटर्नशिप के दौरान मिलता है जी। तो ये पूरी की पूरी बीएससी नर्सिंग को लेकर बात हो गई, ठीक है। सिलेबस मैंने आपको बता दिया, सिर्फ गर्ल्स इसका एग्जाम दे सकती हैं, सेम जो नीट का सिलेबस है वही होने वाला है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है ना कि चैनल को तुम सब्सक्राइब कर लो। अब आने वाले कुछ वीडियोज हैं, परफ्यूजन टेक्नोलॉजी क्या है, ओके, यूरोलॉजी टेक्नीशियन क्या होते हैं, तो जितने भी जो पैरामेडिकल के जो कोर्सेज है ना उनके बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मैं बनाने वाला हूं जी, क्योंकि इसका बहुत से लोगों को ज्ञान ही नहीं होता है। उनको लगता है कि मेडिसिन का मतलब है एमबीबीएस और एमबीबीएस के लिए नीट करो, और कुछ बच्चे ना उसी में अपने बहुत सारे ईयर वेस्ट कर लेते हैं जी, जिनका ऑलरेडी तीन चार साल निकल चुका, नहीं निकल रहा है। अगर आपको लग रहा है कि भाई मेरी फैमिली की तरफ से प्रेशर आ रहा है, तभी जाके आप लोग है ना ये पैरामेडिकल और एम्स का आप लोग एग्जाम दे सकते हैं। आप एम्स जैसे इंस्टीट्यूट से आप पढ़ाई कर रहे हो यार, आपकी तो भी इमेज बहुत ही ऊपर होती है जी, ठीक है। तो मैं आपको प्रॉपर्ली गाइड करते रहूंगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बालकों, अभी कल सुबह दस बजे ना हम लोग जेनेटिक्स को शुरू करने जा रहे हैं, principle of inheritance and variation. इसके हम लोग एक सौ बीस एमसीक्यूज करेंगे एनसीईआरटी लाइन बेस्ड। आपको नीचे लिंक मैं दे दूंगा कल वाली क्लास का, आप लोग एनरोल कर लेना चार तारीख को, ठीक है। कल ये क्लास है। और आपकी एक स्पेशल लर्निंग भी अनअकैडमी स्पेशल में है, जो कि एकदम कंप्लीटली स्पेशल क्लास फ्री होती है, बिल्कुल ही पैसा नहीं देना, पोल बेस्ड आपको यहाँ पे आपका सारा जो होता है क्वेश्चन आपको मिलता है, आप लोग यहाँ पे पोल पे आंसर करते हो जी। तो चार तारीख से लेकर छह तारीख तक आपका ये होने वाला है। तो मेरी तो चार पांच छह सात में तो मैं सारी इस महीने की क्लास मैंने शेड्यूल कर दिया, फ्री क्लास है, ओके, सीबीटी बेस्ड ही है ये भी, है ना। तुमको ओएमआर मिले, पोल मिलेगा, तुमको सिर्फ आंसर करना है, ठीक है। तो कल हम लोग प्रिंसिपल करने वाले हैं जी, ओके डन। अगर कुछ डाउट रहेगा अगर इसके रिगार्डिंग और, तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग बताइएगा, मैं तुम्हारे सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर कर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही गाइस, थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।